हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पे। और आज जो बात करेंगे हम meta force classic के बारे में, उसमें S three and S six किस तरह से वर्क करेगा। एस थ्री हर पहले वाले प्लान से थोड़ा सा डिफरेंस है, हालांकि हर स्लॉट्स दो स्लॉट्स के पीछे एस थ्री लगने वाला है, ठीक है। अगर प्रीव्यू प्लान की अगर बात करते हैं meta force में, प्रीव्यू प्लान यानी कि फोर्सेस बी यू एस डी, जिसमें लगभग 4.6 अरब रुपये टीम में डिस्ट्रीब्यूशन हुए थे। और ये एक आ, कहना चाहता हूँ, ये एक कंपनी नहीं है, एक अलग डिफरेंस बिजनेस प्लान है जिसमें आप यहाँ पे टीम बना के अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो वीडियो के नीचे लिंक दिया है व्हाट्सएप ग्रुप, जिसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर बात करते हैं कि ये किस तरह से काम करेगा दोस्तों, ये पहले बी यू एस डी में आ रहा था, अब ये आ रहा है इसकी ब्लॉकचेन के ऊपर, मेटिक की ब्लॉकचेन के ऊपर, यानी कि मेटिक की ब्लॉकचेन के ऊपर चलने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं कि एस थ्री किस तरह वर्क करेगा, ठीक है। एस थ्री दोस्तों सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपको जो स्लॉट्स दिख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, जिस तरह से ये स्लॉट्स दिख रहे हैं आप चेक कर सकते हैं। हर स्लॉट्स, हर दो स्लॉट के पीछे, हर दो स्लॉट के पीछे यहाँ पे लग रहा है, एक मिनट, हर दो स्लॉट के पीछे यहाँ पे लग रहा है एस सिक्स के पीछे एस थ्री, यानी कि दो स्लॉट आपके एस सिक्स के आएंगे, उसके बाद जो तीसरा स्लॉट है वो आएगा एस थ्री का, ठीक है। हर दो स्लॉट्स के पीछे ये स्लॉट्स लग रहे हैं एस थ्री के, ठीक है। अब ये बात करेंगे कि ये किस तरह से काम करेगा S three and S six, ठीक है। तो वो देख लेते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि वीडियो को एंड देखना है और वीडियो को एंड तक देखना है। अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए आपके अपने यूट्यूब चैनल को। अब बात करते हैं कि force classic S three will have three direct referral position to fill, ठीक है। यानी कि ये आपके अपलाइन की आईडी है, आ, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ये आपके अपलाइन की आईडी है, ओके, ये आपका अपलाइन और ये आपकी आईडी है, ठीक है। अगर आपने दो रेफरल किए, यानी कि अगर एस थ्री में आ जाते हैं और दो रेफरल आपके हो जाते हैं, तो दो पोजीशन ये आपके रेफरल यहाँ पे लेने वाले हैं। तीसरे बंदे की जो पोजीशन है वो आपके नीचे लगने वाली है, यानी कि जब भी आप करोगे या फिर आपके बंदे के दो रेफरल हो जाएंगे तो यहाँ पे तीसरी पोजीशन ये रही आपकी आईडी, एक मिनट। जब आपने दो आपके नीचे आ जाते हैं, दो स्लॉट्स में फेल हो जाते हैं, तीसरी आईडी से रिफ्रेश हो जाएगी और वो बंदा चला जाएगा आपके अपलाइन के पास और आपके अपलाइन के नीचे इस जगह भी आईडी फिल हो सकती है और रिफ्रेश में भी ये फिल हो सकती है, ठीक है। रिफ्रेश में भी अगर फिल होती है तो उसके अपलाइन के पास चली जाएगी या फिर आपके डाउनलाइन के पास चली जाएगी। अगर फोर से बी यू एस डी की बात करते हैं तो इसी तरह से वर्किंग था, परंतु इसमें भी उसी तरह से वर्किंग है। थोड़ा सा डिफरेंस है, स्लॉट्स के जो नाम है वो काफ़ी चेंज यहाँ पे किए गए हैं, ठीक है। अगर बात करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा वापस स्क्रॉल करूँगा, ये आपकी आईडी फिल हो गई। उसके बाद में यानी कि जो फर्स्ट रेफरल पार्ट टास्क यानी कि अंडर यू सौ परसेंट पेमेंट, यानी कि जितने भी आप दो रेफरल करोगे उसमें से हंड्रेड परसेंट जो पेमेंट है वो आपको आने वाली है। अगर तीसरे बंदे की बात करते हैं तो उसकी जो पेमेंट है आपके अपलाइन के पास जाने वाली है। अदरवाइज़ उसका भी अगर रिफ्रेश होता है तो वो पेमेंट उसके अपलाइन के पास या फिर आपके डाउनलाइन के पास में भी आ सकती है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे अगर बात करते हैं कि जब आपकी आईडी रिफ्रेश हो जाती है, जब आपकी आईडी यहाँ पे रिफ्रेश हो जाती है वो अपलाइन के पास चली जाती है और आपका स्लॉट्स हैं वापस रिफ्रेश हो जाता है, तीनों तीन यहाँ पे स्लॉट्स खाली हो जाते हैं और यहाँ से वापस दोनों आईडी से आप 100 परसेंट पेमेंट लेने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक है। अगर बात करते हैं तो यहाँ पे meta force S six मैट्रिक्स, तो उसमें भी इसी तरह का एक डिस्ट्रीब्यूशन बना हुआ है जो आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे इस तरह से स्ट्रक्चर है, यहाँ पे आपका अपलाइन है और ये रहा आपका अपलाइन और यहाँ पे आपकी आईडी। फर्स्ट इसमें छः पोजीशन बनती है, फर्स्ट दो, उसके बाद तीन, उसके बाद रिफ्रेश के लिए वो आपके अपलाइन के पास जाती है। तो ये भी इसी तरह से वर्क करेगा। यहाँ पे जो फर्स्ट दो लोगों से पेमेंट आपके पास नहीं आने वाली है, सेम सिस्टम है, दो लोगों से आपके पास नहीं आने वाली है, तीन से आपके पास आएगी, छठे की आईडी रिफ्रेश हो जाएगी, ठीक है। और आपका जो स्लॉट्स होगा वो एक बार रिफ्रेश हो जाएगा, एक बार वापस यहाँ पे लग जाएगा। डिफरेंस यही है कि यहाँ पे हर दो स्लॉट्स के पीछे एस थ्री को डाल दिया और हर दो स्लॉट्स के पीछे यहाँ पे पहले जो एस सिक्स है उसमें छः आईडी है, एस थ्री में तीन आईडी है, ठीक है। तो इस तरह से वो वर्क करेगा। तो थैंक यू सो मच. और अदरवाइज़ इसमें एक और ऑप्शंस भी दिया गया है, जैसे on and off. On and off का मतलब कि आप ऑटो अपग्रेड में भी स्लॉट्स को रख सकते हैं। जितने भी ऑटो अपग्रेड में स्लॉट्स जाएंगे उसमें से अगर आपका स्लॉट्स अपग्रेड हो जाता है तो आपका जो पेमेंट है वो फ्लैश आउट नहीं होगा। अगर आप इसको ऑन और ऑफ को अगर ऑफ रखते हैं तो आपका जो पेमेंट है वो फ्लैश आउट होगा और वो पेमेंट जो होगा वो चला जाएगा एक वैलेट में, यानी कि एक बंदे के पास चला जाएगा और वहाँ से आपका जो पोजीशन है ये ऑन ऑफ का बटन, यहाँ से अगर आपका ऑटोमेटिक आपने अपग्रेड वाला नेक्स्ट स्लॉट अपग्रेड वाला सिस्टम अगर ऑन नहीं कर रखा है तो आपका जो पेमेंट है वो चला जाएगा आपके एक कंपनी के एक अदर वैलेट बनेगा उसके अंदर चला जाएगा और वहाँ से नॉन वर्किंग वाले को भी इनकम जाने वाली है, ट्रांसफ़र होने वाली है ऑटोमेटिक, ठीक है। तो ये इस तरह से एक अच्छा सा पोजीशन यहाँ पे बनता है। बाकी आने वाले दिनों में इसके कॉइन भी आ रहे हैं, क्या पता अच्छी पोजीशन बन जाए, अच्छा लेवल बन जाए। इसके लिए आप व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much. Video अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा आपके अपने यूट्यूब चैनल को। Thank you.